नमस्कार, आज हम इस वीडियो में हिमाचल प्रदेश जीके के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिटेल से डिस्कस करेंगे। ये जो प्रश्न होंगे ये आपके आगामी परीक्षा जैसे HP allied, HP police, HP patwari सभी एग्जाम में ये प्रश्न हेल्पफुल साबित होंगे। अगर आप इस चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिलती रहे और आपके लिए और बढ़िया कंटेंट लेके आऊँ। तो बिना देरी के साथ हम शुरू करते हैं 147 क्वेश्चन से। 147 क्वेश्चन के कहता है आपका कि the river Pabbar originates from which lake. इसमें क्या पूछा गया है कि पब्बर नदी की झील से उत्पन्न होती है। ऑप्शन ए चंद्रनाहन झील, ऑप्शन बी चंद्रताल झील, ऑप्शन सी सूर्यताल झील या ऑप्शन डी रेणुका झील। जो आपकी पब्बर नदी जो है वो चंद्र चंद्रनाहन झील से उत्पन्न होती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन ए चंद्रनाहन झील। चंद्रनाहन झील की बात करें तो इस झील की ऊंचाई चार हजार दो सौ सतासठ मीटर है और ये झील सात सरोवरों का समूह है। चंद्रनाहन झील शिमला जिले में स्थित है। शिमला में और कौन-कौन सी झीलें हैं इन्हें भी हम डिटेल से डिस्कस कर लेते हैं। तनुजुबल झील जो कि शिमला जिले में स्थित है। गढ़कुफर झील ये भी आपकी शिमला जिले में स्थित है। कराली झील ये भी आपकी शिमला जिले में स्थित है। ऑप्शन में हमें दे रखा है, है चंद्रताल झील। चंद्रताल झील जो है ये झील लाहौल स्पीति जिले में स्थित है। इस झील को लाहौती सरोवर के नाम से भी जाना जाता है। इस झील से चंद्रा नदी का उद्गम होता है। नेक्स्ट दे रखा है हमें सूर्यताल झील। ये झील लाहौल स्पीति जिले में स्थित है और इस झील से भागा नदी का उद्गम होता है। लास्ट दे रखा है हमें रेणुका झील। रेणुका झील जो है ये आपकी सिरमौर जिले में स्थित है। ये झील हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी प्राकृतिक झील है। इसकी आकृति सोई हुई स्त्री जैसी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन के पूछा गया है कि the literacy rate of Himachal Pradesh as per census 2011। इसमें क्या पूछा गया है कि जनगणना 2011 के अनुसार हिमाचल प्रदेश की साक्षरता दर है, तो इसमें ऑप्शन डी हो जाएगा आपका। ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। जो आपकी जनगणना 2011 के अनुसार जो है वो हिमाचल प्रदेश का लिटरेसी रेट जो है वो आपका 82.80% है। 2011 की जनगणना के अनुसार जो है वो आपकी सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला जो है वो आपका हमीरपुर है, जिसकी साक्षरता दर 88.50% है। और सबसे कम साक्षरता वाला जिला जो है वो आपका चंबा है, जिसकी साक्षरता दर जो है वो आपकी seventy two point seventy percent है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि हिमाचल प्रदेश से प्रथम महिला जो संघ मंत्रालय में मंत्री थी वो कौन थी? Option A Rajkumari Amrita Kaur, option B Vijay Lakshmi Pandit, option C Sarojini Naidu, option D इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन ए राजकुमारी अमृता कौर, जो आपकी हिमाचल प्रदेश से प्रथम महिला जो संघ मंत्रालय में मंत्री थी वो आपकी राजकुमारी अमृता कौर थी। बात करें प्रथम महिला की तो सबसे पहले आ जाता है आपका श्रीमती शीला कौर, ये आपकी प्रथम हिमाचल प्रदेश की राज्यपाल थी। श्रीमती विद्या स्टोक्स ये प्रथम हिमाचल प्रदेश की विधानसभा स्पीकर थी। और श्रीमती लीला सेठ जो है वो आपकी प्रथम महिला मुख्य न्यायाधीश थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास दोस्तों कि the oldest newspaper of Himachal Pradesh is, इसमें क्या पूछा गया है कि हिमाचल प्रदेश का सबसे पुराना समाचार पत्र है। Option A Kshatriya Tej, option B Himsatta, option C Giriraj या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। जो आपका हिमाचल प्रदेश का सबसे पुराना समाचार पत्र जो है वो आपका क्षत्रिय तेज है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन ए क्षत्रिय तेज। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि कुंजम पास कनेक्ट्स लाहौल विद, इसमें क्या पूछा गया है दोस्तों कि कुंजम दर्रा लाहौल को किसके साथ जोड़ता है? Option A Pangi, option B Kullu, option C Spiti या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। जो आपका कुंजम दर्रा जो है वो लाहौल को स्पीति के साथ जोड़ता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन सी स्पीति। अब लाहौल को स्पीति से और कौन कौन सी दर्रे जोड़ता है? तो रामछा दर्रा जो कि लाहौल को स्पीति के साथ जोड़ता है, कुंजुम दर्रा ये भी आपका लाहौल को स्पीति के साथ जोड़ता है, टेम्पोला दर्रा, टेम्पोला दर्रा जो है वो आपकी लाहौल को स्पीति के साथ जोड़ती है, शाकरोफ दर्रा ये भी आपकी लाहौल को स्पीति के साथ जोड़ती है, लालूनी दर्रा, लालूनी दर्रा जो है वो आपकी लाहौल को स्पीति के साथ जोड़ती है, मुराली दर्रा ये भी आपकी लाहौल को स्पीति के साथ जोड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि द वैदिक नाम ऑफ रिवर ब्यास इज, इसमें क्या पूछा गया है कि ब्यास नदी का वैदिक नाम है। Option A Vipasha, option B Arjika, option C Parushni या ऑप्शन डी कालिंदी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका ऑप्शन डी अर्जिकिया। जो आपका ब्यास नदी का वैदिक नाम जो है वो आपका अर्जिकिया है। ब्यास की बात करें तो ब्यास का वैदिक नाम अर्जिकिया और संस्कृत नाम विपाशा है। इस नदी का उद्गम स्थान रोहतांग दर्रे से है। पार्वती, मलाना, सोलांग, मनालू, श्रीओल्सम, फौजल, देहर, हंसा, तीर्थन ये सभी ब्यास की सहायक नदियां हैं। हिमाचल प्रदेश में मुख्य पांच नदियां बहती हैं, सतलुज, ब्यास, रावी, चिनाब और यमुना। सतलुज का वैदिक और संस्कृत नाम शतुद्री शतुद्रु है। ब्यास का वैदिक और संस्कृत नाम अजिक्य विपाशा है। रावी का वैदिक और संस्कृत नाम पुरुषणी इरावती है और चिनाब का जो है वो आपका अस्कनी है और यमुना का जो आपका वैदिक नाम जो है वो आपका कालिंदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों की Doon valley is located in which district of Himachal Pradesh. इसमें क्या पूछा गया है दोस्तों की दून घाटी हिमाचल प्रदेश में किस जिले में स्थित है? Option A Solan, option B Sirmaur, option D Shimla या ऑप्शन डी बिलासपुर। जो आपकी दून घाटी जो है वो हिमाचल प्रदेश के सोलन जिले में स्थित है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन ए सोलन। हिमाचल प्रदेश की घाटियों की बात करें तो सबसे पहले घाटी आ जाती है आपकी कांगड़ा घाटी, जो कि आपकी कांगड़ा जिले में स्थित है। इस घाटी को वीरभूमि के नाम से भी जाना जाता है। सांगला घाटी, सांगला घाटी को बसपा घाटी के नाम से भी जाना जाता है। बाला घाटी, बाला घाटी जो है ये आपकी मंडी जिले में स्थित है। चंबा घाटी, चंबा घाटी को रावी घाटी के नाम से जाना जाता है। हनी एंड मिल्क घाटी चंबा घाटी को कहा जाता है और बंदर घाटी जो है ये भी आपकी चंबा जिले में स्थित है। कुल्लू घाटी, कुल्लू घाटी जो है ये आपकी कुल्लू जिले में स्थित है और इस घाटी को देव घाटी के नाम से भी जाना जाता है। पोंटा घाटी, पोंटा घाटी को क्यारदादून घाटी के नाम से भी जाना जाता है। सरसा घाटी, सरसा घाटी जो है ये आपकी सोलन जिले में स्थित है। चौंतरा घाटी, चौंतरा घाटी मंडी जिले में स्थित है। सपरून घाटी, सपरून घाटी जो है ये आपकी सोलन जिले में स्थित है। इमला बिमला घाटी, ये घाटी आपकी मंडी जिले में स्थित है। और लास्ट आ जाती है आपकी चौहार घाटी, चौहार घाटी जो है ये आपकी मंडी जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि the princely state Bhagal was founded by. इसमें क्या पूछा गया है कि राशि राज्य भागल किसके द्वारा स्थापित किया गया था? Option A Ajay Dev, option B Ajbar Sen, option C Harichand या ऑप्शन डी राजेंद्र प्रकाश। जो आपके राशि राज्य भागल जो है ये आपके अजय देव के द्वारा स्थापित किया गया था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option A Ajay Dev. Next question है दोस्तों कि the US club in Himachal Shimla was establish in which year. इसमें क्या पूछा गया है कि शिमला में यूएस क्लब की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो ये की गई थी आपकी एट्टी एट्टी फोर्टी फोर में है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन सी एट्टी फोर्टी फोर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि in which year e governance Yojana was started in Himachal Pradesh. इसमें क्या पूछा गया है कि हिमाचल प्रदेश में ई गवर्नेंस योजना किस वर्ष प्रारंभ की गई थी? ऑप्शन है 2005, ऑप्शन बी 2008, ऑप्शन सी 2012 या ऑप्शन डी 2015। जो आपकी हिमाचल प्रदेश में ई गवर्नेंस योजना की शुरुआत जो की गई थी ये आपकी 2008 में की गई थी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन बी 2008। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि the which of the following is variety of maize. इसमें क्या पूछा गया है कि निम्न में से कौन सी मक्का की किस्म है? ऑप्शन है हिम एक सौ तेईस, ऑप्शन बी आर आर इक्कीस, ऑप्शन सी कुफरी ज्योति या ऑप्शन डी सोलन गोला। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन ए हिम एक सौ तेईस। जो आपकी मक्का की जो किस्म जो है वो आपकी हिम एक सौ तेईस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि Bhoti dialect is spoken in which district of Himachal Pradesh. इसमें क्या बताया गया है कि भोटी बोली हिमाचल प्रदेश के किस जिले में बोली जाती है? ऑप्शन है Kinnaur, option B Lahaul and Spiti, option C Chamba या ऑप्शन डी कुल्लू। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन बी लाहौल और स्पीति। जो आपकी भोटी बोली जो है ये आपकी लाहौल और स्पीति में बोली जाती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास दोस्तों option B Lahaul Spiti. Next question है दोस्तों की Dholru is famous folk song of which district of Himachal Pradesh. इसमें क्या पूछा गया कि धोलरू हिमाचल प्रदेश के किस जिले का प्रसिद्ध लोकगीत है? ऑप्शन है Mandi, option B Hamirpur, option C Una या ऑप्शन डी कांगड़ा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन डी कांगड़ा। जो आपका ढोलरू जो है वो हिमाचल प्रदेश का कांगड़ा का प्रसिद्ध लोकगीत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों की the oldest school of painting in Himachal Pradesh इसमें क्या पूछा गया है कि हिमाचल प्रदेश में सबसे पुरानी चित्रशाला कौन थी? ऑप्शन है Guler, option B Basohli, option C Kangra या ऑप्शन डी मंडी। जो आपकी हिमाचल प्रदेश में सबसे पुरानी चित्रकला शैली जो है वो आपकी बसोली है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option B Basohli. Next question है दोस्तों की the oldest name of Bharmour was. इसमें क्या पूछा गया है कि भरमौर का पुराना नाम था? ऑप्शन है Dhameri, option B Kirgram, option C Brahmpur या ऑप्शन डी बनेट। जो आपका भरमौर का पुराना नाम जो है वो आपका किरग्राम है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन बी किरग्राम। सॉरी, भरमौर का जो पुराना नाम जो है वो आपका ब्रह्मपुर है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन सी ब्रह्मपुर। गिरग्राम जो है वो आपका बैजनाथ का पुराना नाम है। वीडियो के अंत में यही कहूँगा कि अगर ये वीडियो आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू. जय हिंद, जय हिमाचल।